प्रमुक केंद्र के रूप में अपनी पहचान बनाने में सफल हुआ है साथ भारतिय विज्ञान शिक्षा और अनुसंधान संस्थानों आईसर के बीच आईसर भुरामपूर युवाओं की पहली पसंद बन रहा है पंगाल की खाड़ी और पूर्वी घाट की अद्भुत प्राकृतिक गोद में बसे तथा 200 एकड़ के विशाल परिसर में फैले इस संस्थान की स्थापना साल 2016 में शिक्षा मंत्राले भारत सरकार द्वारा की गई थी दिसंबर 2018 में माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा 773.76 करोड रुपई की लागत से ओडिशा के गंजम जिले के लोडी गाउं में आईसर भुरमपूर में स्थाई परिसर के निर्मान की घोशना की गई ओडिशा के विकास के लिए समर्पित भाव से काम करने का हमारा संकल्प आज एक और अहम पड़ाव पर पहुचा है बढ़ामपूर में इंडियन इंस्टिटुट अब साइन्स एजुकेशन और रिसर्च इसका भी काम शुरू होने वाला है माननियकेंद्रिय शिक्षा कोशल विकास एवं उध्यमिता मंत्री शिरीधर्मेंद्र प्रदान जी की प्रेरणा अतूच समर्थन और दूर द्रिश्टी में संस्थान निरंतर बेहतर मानव संसादन को विक्सित करने और अत्याधुनिक विज्ञान शिक्षा एवं अनुसंधान को बढ़ावा देने में अग्रुसर रहा है. आईसर ब्रामपुर कई क्षेत्रों में उद्कृष्ट अनुसंधान के साथ बेहतर शिक्षा की पेशकश करता है, जिन में BS-MS की Dual Degree, Integrated PhD, PhD और Post-Doctoral Research Training जैसे कारिक्रम शामिल है. वर्तमान समय में आईसर ब्रामपुर, 932 छात्रों, 87 शेक्षणिक और गैर शेक्षणिक कर्म योगियों की बेजोड शक्ती के साथ स्मार्ट कक्षाओं, अनेक विलक्षन प्रयोग शालाओं, सुनियोजित छात्राबासूं, स्वास्तिय केंव्र और खेल संकुल जैसी कई अत्याधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित है. B.S.M.S. छात्रों के तीन बैचों को सभलता पूर्वक्षनातक कराने के बाद, आज आईसर बुरंपुर, शेक्षणिक माहौल को रचनात्मग बनाने, विविद्धता, लैंगिक समानता और संतुलन को बढ़ावा देने के लिए अग्रसर है. राष्ट्रिय सीमाओं से परे निकलते हुए ये संथान, जहां अंतर राष्ट्रिय सहयोग को लगातार आकर्शत कर रहा है, वहीं विदेशी विश्व विद्यालेयों के युबा वैज्ज्यानिकों की मेजबानी करते हुए, छात्रों शोध करताओं को अत्याधुनिक वै सुनेहरे भविश्य की ओर ले जा रही है, ये राष्ट्र विकास, मानव और पृत्वी कल्यान के दिशा में बढ़ता कदम तथा ज्यान, नवाचार और वैश्विक सहयोग का जीवन्त प्रतीख है